आज का हमारा टॉपिक है स्वच्छ भारत मिशन और उसके प्रभाव को लेकर। अभी हाल ही में Nature पत्रिका ने अपनी एक रिपोर्ट प्रकाशित की है और उस रिपोर्ट में कहा है कि Swachh Bharat Mission के तहत भारत में जितने भी टॉयलेट्स का कंस्ट्रक्शन किया गया था, उन टॉयलेट्स के कंस्ट्रक्शन के कारण शिशु मृत्यु दर में भारी गिरावट आई है। इस रिपोर्ट को बनाने में मुख्य भूमिका अदा की थी international food policy research institute ने और इसमें योगदान दिया था कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी और ओहियो स्टेट यूनिवर्सिटी ने। अगर हम बात करें Swachh Bharat Mission की, तो Swachh Bharat Mission को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 2 अक्टूबर 2014 में लॉन्च किया था और इस योजना को दो घटकों में इन्होंने डिवाइड किया था। एक घटक था इसका ग्रामीण और दूसरा था शहरी। और इसमें मेन उद्देश्य था कि गांव को खुले में शौच से मुक्त कराना, घरेलू शौचालय का निर्माण करना, शहरी क्षेत्र में पब्लिक टॉयलेट्स का निर्माण करना। इसके अलावा सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को भी इसमें शामिल किया गया था, कचरे के पुनर्चक्रण को भी इसमें शामिल किया गया था और इस तरह से कई सारे चीज़ें Swachh Bharat Mission के तहत इंक्लूड की गई थी। अगर हम बात करें किसी भी सरकार के मूल्यांकन की, तो जनरली हम सरकार का मूल्यांकन करते हैं कि सरकार ने बजट में अनेकों योजनाएं जो प्रस्तुत की है उसके लिए कितना कितना फंड दिया है। लेकिन यह तरीका गलत है। सरकार का मूल्यांकन होना चाहिए उसके परफॉर्मेंस के आधार पर और इसके लिए परफॉर्मेंस बजटिंग का सहारा लेना चाहिए। परफॉर्मेंस बजटिंग का मतलब यह है कि सरकार ने अपने बजट में जितनी भी योजनाएं अनाउंस की है उस योजनाओं का क्या इफेक्ट रहने वाला है और क्या रिजल्ट सामने आने वाला है, उसके आधार पर सरकार का मूल्यांकन होना चाहिए। और अगर हम मोदी जी की बात करें तो मोदी जी इतिहास में तीन बातों के लिए जाने जाएंगे। पहली बात है आर्टिकल 370, दूसरी बात है Swachh Bharat Mission और तीसरा है राम मंदिर का निर्माण। ये तीनों कार्य ऐसे थे जो कि पिछली कई सरकारें इनके लिए प्रयासरत थी लेकिन वो कर नहीं पाई थी, लेकिन मोदी जी ने इस काम को अंजाम दिया है। चलिए हम आते हैं पहले टॉपिक पर कि Nature पत्रिका ने क्या चीज़ें सामने लाई है और इस पूरे लेक्चर में हम एक एक कंसेप्ट को प्रॉपर तरीके से समझेंगे ताकि हम इस डेटा को एक तरीके से हम हम हर तरह की एग्जाम में यूज़ कर सकें। ठीक है, तो आप जुड़े रहिए, हम शुरू करते हैं टॉपिक को। ठीक है, तो अगर हम बात करें तो Nature पत्रिका ने अपनी जो रिपोर्ट प्रकाशित की है उसमें जो उन्होंने डेटा लिया है वो लिया है 2011 से लेकर 2020 तक का, ठीक है। 2014 में जब ये Swachh Bharat Mission लॉन्च किया गया था तो Swachh Bharat Mission में अगर हम देखें तो इसके पहले भी कई सारे स्वच्छता के कार्यक्रम चल रहे थे, लेकिन वो उस तरह से उनका रिजल्ट प्रॉपर नहीं था। क्योंकि अगर हम बात करें तो 1981 में ग्रामीण स्वच्छता कवरेज केवल 1% था, जो कि 2001 में 22% तक आया और 2014 में 37% तक, ठीक है। लेकिन 2014 के बाद में इसमें काफ़ी बढ़ोतरी हुई। और अगर हम बजट के आधार पर बात करें तो 2014 में जब ये अक्टूबर 2014 में Swachh Bharat Mission लॉन्च किया गया था, तब से लेकर इस पर 1.4 लाख करोड़ रुपीस का इन्वेस्टमेंट किया गया है। ये सार्वजनिक निवेश है, है ना, 1.4 लाख करोड़ का निवेश किया गया और इसके तहत 117 मिलियन टॉयलेट्स का निर्माण किया गया, ठीक है। तो ये तो एक मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि ये एक योजना को देखने का एक तरीका है कि भैया कि इन्वेस्ट, इन्वेस्टमेंट कितना किया गया और कितना उससे कंस्ट्रक्शन किया गया। लेकिन मैंने बोला कि सरकार का असली मूल्यांकन होना चाहिए परफॉर्मेंस के आधार पर, और परफॉर्मेंस ये कह रहा है Nature नामक पत्रिका का डेटा। ये डेटा ये कह रहा है कि 2011 से लेकर 2020 तक देखें तो इस टॉयलेट के कंस्ट्रक्शन के कारण जो infant mortality रेट है उसमें 5.3 की कमी आई है और अंडर 5 मोर्टेलिटी रेट में 6.8 की कमी आई है। क्लियर? अब यहाँ पर एक और बात होता है कि किसी भी पत्रिका ने कोई डेटा प्रकाशित किया है तो उस डेटा को कलेक्ट कहाँ से किया है, ठीक है, उसका कलेक्शन की मेथड क्या थी वो ज़्यादा मायने रखती है, ठीक है। तो इस डेटा को हम ज़्यादा इसलिए रिलायबल कहेंगे, Nature पत्रिका खुद अपने आप में नामी गिरामी पत्रिका है और इसमें जो शामिल है वो भी, उनका भी एक ओहदा है, तो इसको हम उस आधार पे तो हम रिजेक्ट नहीं कर सकते। लेकिन एक और चीज़ है जो आपको देखना चाहिए कि इस डेटा को इन्होंने 35 स्टेट से कलेक्ट किया है, 35 स्टेट और 640 जिलों को इन्वॉल्व किया है। तो अगर हम देखें तो एक तरह से इन्होंने पूरे भारत का डेटा कलेक्ट किया है प्रॉपर तरीके से, इसलिए ये रिपोर्ट ज़्यादा रिलायबल है। क्लियर? तो यहाँ पर इस रिपोर्ट का ये मेन मेन पॉइंट है, 2011 से 20 तक का डेटा है, 35 राज्यों 640 जिलों को शामिल किया गया, जिसमें infant mortality रेट में 5.3 और अंडर 5 मोर्टेलिटी रेट में 6.8 की कमी आई है, ठीक है। अब आते हैं हम कंसेप्ट पर। यहां पर बात की गई है infant mortality रेट की कमी की बात, है ना। अब इन्फेंट में सबसे पहली चीज तो आपको मालूम होना चाहिए कि इन्फेंट हम किसे कहेंगे।
देखिए इन्फेंट्स की बात करें तो इन्फेंट्स का मतलब होता है कि ऐसा बच्चा जिसकी उम्र एक साल से कम है, तो एक साल से कम आयु के बच्चों को हम इन्फेंट में काउंट करते हैं, ठीक है। यहाँ पर कभी भूल जाओ तो याद रखना आई और वन एक जैसे दिखते हैं तो उससे आधार पर आप अंदर एक ट्रिक से याद रख सकते हो, ठीक है। तो एक साल से कम उम्र के बच्चे क्या कहलाएंगे, इन्फेंट, ठीक है। अब infant mortality rate, infant mortality rate कैसे नापी जाती है? देखिए infant mortality रेट के लिए कोई एक खास टाइम पीरियड को चुना जाता है, जैसे कि एक ईयर की बात करें, है ना, तो एक ईयर में एक हजार बच्चों में, जीवित जन्मों में एक साल से कम उम्र के कितने बच्चे की मृत्यु हुई है, ये कहलाती है infant mortality रेट, ठीक है। एक साल से कम उम्र के बच्चों की मृत्यु हुई है एक हजार जीवित जन्मों पर, उसको हम क्या कहेंगे, infant mortality रेट। क्लियर। अब infant mortality रेट का फार्मूला कैसा है, तो जिसमें जिस डेथ को निकालना है उसको हम ऊपर रखेंगे, ये एक याद रखना है ना, चाहे आप अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट लें या infant mortality रेट, दोनों में जिस डेथ का रेट निकालना है उसकी डेथ को हम क्या रखेंगे, ऊपर रखेंगे, ठीक है। तो इसमें आई एम आर किस तरह से निकाली जाती है, number of death of infant less than one year of age in one year, ठीक है, यानी कि एक साल से कम उम्र के बच्चों की कितनी मृत्यु हुई है एक ईयर में, ठीक है, और उसको डिवाइड करेंगे किससे, number of live birth in the same year, उस पर्टिकुलर साल में कितने जीवित बच्चों का जन्म हुआ है, और उसको मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, वन थाउजेंड से, तो ये निकल जाएगी क्या, infant mortality रेट, ठीक है। और ठीक वैसे ही निकालेंगे हम क्या, under five mortality rate, under five mortality rate यानी कि पांच साल से कम उम्र के बच्चों की मृत्यु दर, तो उसमें क्या है कि number of death under five year of age in one year, है ना, यानी कि पांच साल से कम उम्र के बच्चों की जिनकी डेथ हुई है उसको हम ऊपर रखेंगे, उसको डिवाइड करेंगे number of live birth in same year, उस पर्टिकुलर साल में कितने जीवित बच्चों का जन्म हुआ है, और उसको मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, वन थाउजेंड से, ठीक है, ये निकल जाएगा under five mortality rate.
मॉडल
Clear, यहाँ पे कंसेप्ट समझ गए। अब आप मुझे एक बताइए कि अगर कहीं किसी भी जगह में आईएमआर बहुत ज़्यादा है तो आप क्या इससे अंदाज़ा लगाएंगे? अगर कहीं पर भी एक साल से कम उम्र के बच्चे ज़्यादा संख्या में मर रहे हैं तो उससे तीन चीज़ें नोटिस होगी। एक तो क्या है कि हेल्थ सेक्टर की अवेलेबिलिटी, यानी हेल्थ सर्विसेज की अवेलेबिलिटी वहाँ पर नहीं है प्रॉपर, उसका यूटिलाइजेशन नहीं हो रहा है, या अगर अवेलेबल यानी कि उपलब्धता है, उपयोग भी हो रहा है लेकिन उसका इफेक्टिवनेस नहीं है, ये भी एक पॉइंट हम नोटिस कर सकते हैं, ठीक है। तो आईएमआर किसी स्थान का कम होना ये बताता है कि अवेलेबिलिटी, यूटिलाइजेशन और इफेक्टिवनेस ऑफ हेल्थ सर्विसेज काफ़ी अच्छे दर्जे की है, है ना। यानी कि हेल्थ सर्विस की उपलब्धता भी है, उसका उपयोग भी हो रहा है और वो प्रभावी तरीके से उपयोग हो रहा है, ठीक है। ये क्या है, इंडिकेटर है जो ये बताते हैं कि आईएमआर किसी स्थान का कम है या ज़्यादा है। अगर कम होगा तो क्या है, ये तीनों चीज़ें अच्छी है, और अगर ज़्यादा है तो इसका मतलब ये तीनों चीज़ें कम है, ठीक है। अगर हम मध्य प्रदेश के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो मध्य प्रदेश पिछले 15-16 साल से आईएमआर में देश में टॉप कर रहा है। तो देश में टॉप करने का कारण ही क्या है कि एक तो है कहीं ना कहीं वो हेल्थ सर्विसेज का पुअर परफॉर्मेंस है, ठीक है। या तो हेल्थ सर्विसेज अवेलेबल नहीं हो रही है, या अवेलेबल हो रही है तो उसको यूटिलाइज नहीं कर पा रहे हैं। जनरली आपने देखा होगा एक हमारे यहाँ योजना चली थी, योजना चल रही है अभी भी, जननी सुरक्षा योजना। जननी सुरक्षा योजना में यह होता था कि अब अस्पताल तो अवेलेबल है, लेकिन क्या होता था, कई महिलाएं जब डिलीवरी का टाइम होता था तो वो अस्पताल तक नहीं पहुंच पाती थी और उनको जो डिलीवरी जो है वो घर पे करवानी पड़ती थी, और घर पे कराने के कारण क्या है, मदर की भी मृत्यु हो जाती थी और बच्चे की भी मृत्यु हो जाती थी। तो यहाँ पर क्या है, यूटिलाइजेशन यानी कि हेल्थ सर्विसेज अवेलेबल है, अब उस तक पहुँचाना, उसके पहुँचाने के लिए क्या है, एम्बुलेंस की सुविधा वो जननी सुरक्षा योजना के तहत अवेलेबल कराई गई, और उसके कारण ही क्या है, इफेक्टिवनेस भी बढ़ी है ना। इफेक्टिवनेस का यह है कि आप जो भी सर्विसेज अवेलेबल करा रहे हो उसका क्या प्रभाव सामने आ रहा है। डॉक्टर, अगर आप इंफ्रास्ट्रक्चर सब अवेलेबल करा दिया लेकिन डॉक्टर ट्रेन नहीं है, या डॉक्टर को जो पर्टिकुलर दवाइयाँ चाहिए इलाज के लिए या दूसरी चीज़ें जो इंफ्रास्ट्रक्चर की चाहिए वो अगर अवेलेबल नहीं है तो फिर उसकी इफेक्टिवनेस भी कम हो जाएगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इंक्लूड होती है आईएमआर के द्वारा, है ना। आईएमआर में होती है, आईएमआर का यानी एक तरह से आईएमआर का इंडिकेटर है। आईएमआर एक इंडिकेटर है जो ये बताता है कि हेल्थ सर्विसेज हमारे पैरामीटर में सही है कि नहीं है। क्लियर। अब इसके बाद में बात करें तो दूसरा तो यह है कि IMR second best socio economic development parameter है, ठीक है। आईएमआर के बारे में एक बात मैं बता रहा हूं आपको कि ये किसी भी जगह का सामाजिक आर्थिक विकास बताने वाला सेकेंड बेस्ट पैरामीटर है। सेकेंड बेस्ट इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि फर्स्ट बेस्ट पैरामीटर जो है वो माना जाता है अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट, यानी कि अगर किसी जगह पर अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट कम है, याद रखना, फिर से नोट डाउन कर लेना, अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट अगर किसी स्थान की कम है तो माना जाता है कि वो स्थान सामाजिक और आर्थिक दृष्टि से काफ़ी अच्छी स्थिति में है, ठीक है। ये फर्स्ट पैरामीटर माना जाता है, ठीक है। और सेकंड पैरामीटर माना जाता है infant mortality रेट। क्लियर। अब आप क्वेश्चन पूछेंगे कि अंडर फाइव को क्यों ज़्यादा वो इंपॉर्टेंस दिया गया। अंडर फाइव का यह है कि देखिए कई बार क्या होता है कि बच्चे का जैसे जन्म होता है तो जन्म होता है तो कई सारे उसके साथ कारण जुड़े रहते हैं कि कई बार माँ भी उसकी माल न्यूट्रिशन के शिकार होती है, पोषण नहीं मिलता माँ को, या उसकी एज कम होती है, वो वाले फैक्टर भी बच्चे की सर्वाइव होने या न होने पर प्रभाव डालते हैं। वहीं अगर हम बात करें अंडर फाइव की, तो बच्चा यानी कि पहले सर्वाइव कर गया तो सर्वाइव कर गया है तो वहाँ तक तो ठीक है, लेकिन आगे जैसे जैसे आयु बढ़ रही है, यानी कि अगर हम बात करें जीरो डे से फाइव ईयर तक का समय, तो वो समय ऐसा होता है कि वो उस पर प्रभाव डालता है कि किसी स्थान का सामाजिक और आर्थिक स्थिति क्या है। कि चलो बच्चे का जन्म तो हो गया प्रॉपर तरीके से, लेकिन वो घर गया, घर गया तो घर जाने पर क्या है, उसके माँ बाप की स्थिति काफ़ी पुअर है, यानी कि वो उस तरह से आर्थिक रूप से सक्षम नहीं है कि बच्चे को खाने के लिए प्रॉपर उसको आहार दे पाए, और आहार न दे पाने या फिर उसको हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड न करा पाने के कारण उसकी मृत्यु हो रही है। तो ये ज़्यादा एक बड़ा पैरामीटर है जो कि एक समाज की स्थिति बताता है, ठीक है। तो समाज के अगर हम सामाजिक और आर्थिक विकास का पैरामीटर देखें तो पहला इंडिकेटर होता है आपका अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट और सेकंड होता है infant mortality रेट। क्लियर। तो यहाँ पर आपने, आशा करता हूँ कि आपने ये आईएमआर और ये अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट समझ लिया होगा, ठीक है। अब आते हैं हम स्वच्छ भारत मिशन पे। तो स्वच्छ भारत मिशन की अगर हम बात करें तो कुछ बेसिक पॉइंट आपको याद होना चाहिए। इसकी शुरुआत कब हुई थी? 2 अक्टूबर गांधी जयंती को 2014 में, ठीक है। जब यह शुरुआत की गई थी तब इसके दो सेगमेंट थे, रूरल और अर्बन, यानी कि दो घटक में इसकी शुरुआत की गई थी, ग्रामीण के लिए अलग और अर्बन के लिए अलग, ठीक है। रूरल में अगर आप बात करें तो जो ग्रामीण क्षेत्र का इसका जो घटक था वो पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय के अंतर्गत आता था, और अर्बन वाला पार्ट आता था शहरी आवास मंत्रालय के तहत। क्लियर। अर्बन शहरी आवास मंत्रालय के तहत और रूरल आता था पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय के अधीन, ठीक है। अब अगर बात करें तो दोनों के उद्देश्य भी अलग अलग थे थोड़े से। रूरल की बात करें ग्रामीण क्षेत्र में तो यहाँ पर घरेलू शौचालय पर ज़्यादा ध्यान दिया गया, घरेलू शौचालयों का निर्माण पर यहाँ पर कॉन्सेंट्रेट किया गया। और अर्बन की बात करें तो यहाँ पर सार्वजनिक शौचालय, पब्लिक टॉयलेट, ठीक है, जो अलग अलग चौराहे पर मिलते हैं ना आपको पब्लिक टॉयलेट, उस पर अर्बन पे, ठीक है। इसके अलावा अर्बन में जो ठोस अपशिष्ट होते हैं ना, solid waste management, solid waste management पर भी जोर दिया गया। इसके अलावा कचरे का पृथक्करण आप अब तो कई सारी जगह पर होने लग गया है। आपके यहाँ आता होगा ना, गीला कचरा अलग करना, सूखा कचरा अलग करना, अलग अलग उसके लिए कलर कोड रखे गए हैं, ठीक है। तो कचरे का, फिर उसके बाद में पुनर्चक्रण, है ना, रिसाइकल। जैसे अगर हम बात करें इंदौर की, अभी स्वच्छता में नंबर वन है, इंदौर में सबसे बेस्ट काम जो हुआ है वो हुआ है सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट में और साथ में रिसाइकलिंग, है ना, कचरे से बिजली भी प्रोड्यूस की जा रही है, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। और इसी ये जब स्वच्छता सर्वेक्षण होता है तो उसमें केवल साफ सफाई नहीं देखी जाती है, साफ सफाई के साथ में दूसरे जो आपके बैकग्राउंड में जो चीज़ें चलती रहती है उस पर भी ध्यान दिया जाता है, ठीक है। तो ये स्वच्छ भारत मिशन की मुख्य विशेषताएं हैं जो आपको पता होना चाहिए, क्लियर। तो ये आपका था स्वच्छ भारत मिशन का। अब अगर हम बात करें तो स्वच्छ भारत मिशन में जो इन्होंने रिपोर्ट प्रकाशित की है infant mortality रेट कम होने की, उस वो कैसे हुई है, ठीक है। तो आपको एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ कि यहाँ पर हमने बात करी है टॉयलेट कंस्ट्रक्शन की, है ना, और उसके कारण आईएमआर और अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट में कमी आई है, ठीक है। कमी आने का ये तो हमने रिपोर्ट देख ली, लेकिन आपको इसके तह पे जाना चाहिए कि ऐसा क्यों हुआ। देखिए, अगर टॉयलेट, ये जैसे टॉयलेट नहीं बनता तो टॉयलेट न बनने के कारण क्या है, कई सारी दूषित पानी और दूषित जल, दूषित खाने के कारण बीमारी उसके आसपास के परिसर में फैलती, जिसमें बच्चा और बच्चे की माता दोनों प्रभावित होती। अब सवाल होता है कि कौन-कौन सी बीमारी होती, तो अगर हम बीमारियों की बात करें तो इसमें कुछ सबसे प्रमुख बीमारी है डायरिया, पोलियो को भी हम काउंट कर सकते हैं, पोलियो हालांकि वायरल संक्रमण है। एक होती है जीआरडीएस, जिआर्डियासिस, ये एक प्रोटोजोअन डिसीज है, ये भी आप आ, पेट को प्रभावित करती है। इसके अलावा हैजा, कॉलेरा, ये भी एक बीमारी है, क्लियर। तो ये टाइफाइड, साल्मोनेला टाइफी के कारण होती है। ये सारी बीमारी से आप बच सकते हो केवल टॉयलेट के कंस्ट्रक्शन के द्वारा, ठीक है। तो इसलिए यह रिपोर्ट जो है काफ़ी इम्पोर्टेंस रखती है, क्योंकि इस रिपोर्ट ने एक एक आईना बताया है कि अगर ये टॉयलेट ना बनते तो ये सारी बीमारियां होती और ये बीमारियां माता को और उसके बच्चे को प्रभावित करती और उसके कारण चाइल्ड मोर्टेलिटी और अंडर फाइव मोर्टेलिटी भी बढ़ी हुई रहती। क्लियर।
अब हम इसके आते हैं प्रभाव पर, ठीक है। तो प्रभाव में अगर देखें Swachh Bharat Mission के तहत, ये तो हम देख ही चुके हैं, आईएमआर में कमी हुई है, अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट में कमी आई है, शौचालय का निर्माण किया गया है इसके द्वारा, इसके कारण कई जल दूषित पानी और दूषित भोजन के द्वारा जो होने वाली बीमारी है, जिनकी लिस्ट मैं आपको बता चुका हूँ, उनमें कमी आई है, इसको डाल सकते हो आप। इसके अलावा प्रभाव में आप एक चीज़ और इंक्लूड कर सकते हो कि इसके कारण एक सामाजिक आर्थिक सुधार भी हुआ है, क्लियर। इसके अलावा अगर हम देखें क्राइम ब्यूरो की रिपोर्ट, तो क्राइम ब्यूरो की रिपोर्ट में भी ये आया है कि शौचालय निर्माण के कारण ग्रामीण क्षेत्रों में रेप की संख्या में भी कमी आई है, ठीक है। तो महिला सशक्तिकरण का भी एक बड़ा उदाहरण है ना, इसमें हम एक पॉइंट और कर सकते हैं एट महिला सशक्तिकरण। अगर आप यू, UPSC की एग्जाम दे रहे हैं तो UPSC के एग्जाम में कई बार ऐसे ट्रिकी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, है ना, कि जनरली Swachh Bharat Mission रखा है, इसका संबंध किस किस से है। अब आप ढूंढ रहे हो केवल शौचालय निर्माण, कचरा प्रबंधन, ये सारी चीज़ें, लेकिन उसमें एक ऑप्शन ये भी दिया हुआ महिला सशक्तिकरण, तो महिला सशक्तिकरण से भी जुड़ा हुआ है, ठीक है। ये एक आ, ये भी एक पॉइंट आपको याद रखना। फिर अगर हम बात करें दीर्घकालीन इसका उपाय क्या हो, दीर्घकालीन प्रभाव क्या होगा, तो अगर हम देखें तो ये कई सारे संक्रामक रोगों की रोकथाम करेगा। और मैंने एक टॉपिक पे वीडियो बनाया था, एंट इसका एक और प्रभाव एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस, मैंने एक वीडियो बनाया था, उसकी लिंक मैं आपको इसमें साथ में दे रहा हूँ, आप उसको भी देखिएगा, एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस का, जिसमें मैंने आपसे सुपर बग पर डिस्कशन किया था। अभी वीडियो ये लेक्चर लंबा हो जाएगा तो मैं अभी यहाँ पर डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, आप लिंक पे आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस और सुपर बग के इन्फेक्शन को कम करने में भी Swachh Bharat Mission अपनी एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकता है, ठीक है। और इसके बाद में शिशु स्वास्थ्य में सुधार होना, ये तो हम पढ़ ही चुके हैं। तो ये सारे इसके शॉर्ट टर्म के प्रभाव और लॉन्ग टर्म के प्रभाव दोनों आपने देख लिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमने Swachh Bharat Mission, infant mortality rate, under five mortality rate, इसके क्या प्रभाव है, Swachh Bharat Mission का क्या प्रोजेक्ट है, परफॉर्मेंस बजटिंग जैसे सारे टॉपिक को हमने कवर किया है। आशा करता हूँ आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा। आप कमेंट बॉक्स में आपको किसी अन्य विषय में डाउट है या कोई ऐसा सब्जेक्ट है जिसको आप पढ़ना चाहते हैं तो मैं उसके लेक्चर्स आपको इसी यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल कराऊंगा। आप मुझे पर्सनल कमेंट भी कर सकते हो, ठीक है। Thank you.
For more details and knowledge contact us and download our app from Play Store. Thank you.